जो भगवान नंदी के कानूं में कुछ के कर आते हैं बोले हो कभी सीधे बोल देते हो क्या जाता है नंदी के कानूं में कहने का भी एक तरीका है आप लोगों को मालूम होगा उट तरीका नहीं मालूम बेल पत्री की जो डंडी रहती है न बीच का जो भाग है यह बीच की जो डंडी है फिर से देखिए बेल पत्री के दो पत्ते और उसके पास में जो बीच की जो डंडी का भाग है दिखरा है आप लोगों को यह दो डंडी यह बीच की दो पत्ती उसके बीच में जो दो डंड चल रही है बाबा मैंने competition exam में परिच्छा दिये बाबा मेरे जीवन में ये तकलीफ हो रही है बाबा तब इस बेलपत्री की जो ये डंडी होती है इस उंगली से इस अंगुष्ट से इस डंडी को पकड़ा जाता है और बाबा के करण में कहने से पहले ये हाथ को नंदी के उ शुक सुंदरी की जगा पर चड़ा कर दापी सजाते हैं देव अधिद्य महादेव को पार्वती की बात मानना ही पड़ती है और हो कहना ही ये बेलपत्र की महत्तर है ये जितना फल एक बेलपत्र की पत्ती में उतना क्यूतना फल हम आपसे फिर कहेंगे कभी मोका मिल जिसकी छाओं तुमारे ऊपर पड़ रही है तुमारे उपर अगहरे उपर इसके नीचे बेड़ कर कभी मोका मिले एक बेलपत्री का पतथा मतर कर आप मत्र कर आप शिवजी का नाम लेकर जल भी अगर समर्थिक कर रहो ना तो ना कहारा जोटिल लिंग लोने के बराबर प बेलपत्री का पत्ता एक बेलपत्री का व्रक्ण एक बेलपत्री के व्रक्ण की च्छाओं हमारे जीवन कुस्थ कृतार्ट कर देती कि किता एक पत्त आया है देती